दिली से सटे साइवसिटी गुरुग्राम में बढ़ते हुए ओमिक्रोन के मामलों ने स्वास्ते विभाग की चिंता बढ़ा दी है। और साब जनी जगों पर लोगों की उम्रती भीर चिंता का विशे बनती जा रही है। परते दिन केस रिपोर्ट हो रहे हैं। ओमिक्रोन के कुल मिल आकर अभी तक हमारे पास 16 केस रिपोर्ट हुए हैं। तीन केस पहले रिपोर्ट हुए थे एक फिर दो और 13 केस जो एक साथ अभी आए हैं। यह वो केसी हैं जो पिछले 15 से 20 दिनों के टोटल जो सेंपल्स थे उन में से जो हैं वो पोजिटिव केस आएं। लेकिन ओमिक्रोन का एक्टिव केस इस वकत गुरुगावा में सरफ एक ही है। जिस तरह से ओमिक्रोन तेजी से गुरुग्राब में पैर पसार रहा है उसे ध्यान में रखते हुए स्वास्वे भाग ने अपने तैयारियां शुरू कर दी हैं। जिले के सिवल सर्जर ने भी लोगों से अपील की है कि बिना वज़े घर से बाहर ना निकले। देड़ वाले जगों पर जाने से बचे और कोविट के सभी नियमों का सक्ति से बालन करें ताकि कुरुणा जैसी खातक बिमारी से लोगों की दूरी बनी रहे। देखिए ऐसे दिसा निर्देश तो जो मैं कहूं या तो केंदर सरकार या रियाना सरकार की तरफ से लोगों को हम यही कह सकते हैं क्योंकि वेक्सिनेशन के बाद भी इंफेक्शन होन मिल रहा है देखने को आ रहा है तो अभी सोशल रिस्पोंसिबिलिटी अपनी है वो नि इसलिए वेक्सिनेशन बहुत जरूरी है और सरकार की तरफ से पहले ही दिसा निर्देश जारी किये जा चुके हैं कि एक जनवरी के बाद पब्लिक प्लेस में आपको वेक्सिनेशन के बिना अलाव नहीं किया जाएगा बहराल जिला स्वास्ते विभाग ने आमजनता से अपील की है तो वहीं ये भी इशारा कर दिया है कि अगर कोरोना की मामले लगतार बढ़ते जा रहे हैं तो प्रशासन की और पावंदिया बढ़ाई जा सकती हैं ऐसे में नई साल का जश्न घर पर ही रहकर मनाए गुरुग्राम से टोटल न्यूस के लिए करन जैसिंग की रिपोर्ट